नमस्कार, मैं हूं संदीप अखिल। कब तक, आखिर कब तक मीडिया का कुछ लोग इस तरीके से उपयोग करते रहेंगे? वो कुछ भी कहते रहेंगे और हम कुछ भी दिखाते रहेंगे। और आखिर क्यों दिखाना पड़ता है? इसलिए दिखाना पड़ता है कि लोग उन्हें देखना चाहते हैं, उन्हें सुनना चाहते हैं। ऐसी क्या मजबूरी है, उन्हें देखना क्या ज़रूरी है, ये आज तक समझ में नहीं आया है। लगातार कुछ लोग मीडिया का उपयोग नहीं, दुरुपयोग करते हैं और दुरुपयोग करने के बाद अपनी चीज़ों को दूर दूर तक फैला देते हैं। मैं बात कर रहा हूं राखी सावंत की, जो कि दीपक कलाल से शादी करने वाली हैं। शादी करने की जो बातें हैं उन्होंने मीडिया के सामने रखी। तमाम बड़े मीडिया हाउस के जो आईडी हैं वो नीचे रखे हुए थे और राखी सावंत जिस अदाओं के लिए, जिस अंदाज़ के लिए वो जानी जाती हैं, उसी तरीके से वो बातें कर रही थी। तमाम जो बातें हैं, मर्यादा की जो बातें तो आप भूल जाइए, तमाम वो चीज़ें जिसका ध्यान रखना चाहिए उसका भी ध्यान नहीं रखते हुए राखी सावंत बेबाकी से अपनी बात कह रही थी। क्या ऐसा सुनना और ऐसा दिखाना क्या हमारे लिए मजबूरी है, ज़रूरी है? इन बातों पर ज़रूर हमें गौर करना चाहिए कि कब तक जो लोग मीडिया का इस तरीके से दुरुपयोग करते रहेंगे। आइए हम आपको सुनाते हैं राखी सावंत का वो संवाद जो वो मीडिया के सामने कह रही थी, जिस पर पूरे देश में चर्चा हो रही है।
राखी देखो, तुम मान जाओ, ऐसे मत करो, क्योंकि इसमें वो लोग सेटिस्फाई हो जाएंगे और वो ऐसे गलत कारनामे नहीं करेंगे।
अरे तुम इधर शादी की तुम्हारी बात करने आए हो कि मेरा क्या?
अरे अगर समझो नहीं भी, मैंने बचपन में एक तकिया रखा था जिसको मैं राखी सावंत समझता था, तो उसमें गलत क्या है? हमारी जो
तो आप ये कहना चाहते हो कि राखी सावंत नाम की एक आप डॉल बनाएंगे और उस डॉल का नाम राखी सावंत रखेंगे।
या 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 और उसके बाद में वो जो मतलब अभी तक पूरे
जैसे तैमूर की एक डॉल बनी है वैसे मेरी भी बनेगी।
हाँ डेफिनेटली, और उसमें गलत क्या है?
ओके।
क्योंकि देखो वो
नहीं बट गलत ये है कि ये गंदे काम करेंगे वो मेरे डॉल के साथ।
हाँ तो डॉल के साथ, तुम्हारे साथ नहीं ना डार्लिंग।
ये तो कैसे प्रोडक्ट की ब, ब, बाबा तुम आपने तो मुझे बीवी नहीं प्रोडक्ट बना दिया है।
नहीं नहीं, ऐसे कुछ भी नहीं है। हजार साल आगे है मेरी जो सोच है वो।
हम्म, तभी आप न्यूड शादी कर रहे हैं।
लेकिन वो जो आज ओप्पो वीवो यूज कर रहे हैं।
Oh my God, I can't believe.
जिस दिन हम ऐसी बातों पर चर्चा करना बंद कर देंगे तो ऐसे लोग इस तरीके की बातें करना बंद कर देंगे। आप क्या सोचते हैं इन बातों पर? आप हमारे कमेंट्स बॉक्स पर अपनी राय दे सकते हैं।